ये देखिए, बनी है ना हमारी Mango ice cream एकदम क्रीमी। आ गया ना आपके भी मुंह में पानी। आज बनाएंगे गर्मियों की सबसे खास और सबसे पसंदीदा ठंडी ठंडी Creamy Mango ice Cream. और आज की ये Mango ice cream बनेगी बिल्कुल घर के सामान से, बहुत ही सिंपल तरीके से और इतनी लाजवाब कि बाजार की तो भूल आप घर में ही Mango ice cream बनाना चाहेंगे। रेसिपी की सबसे खास बात, 100% गारंटीड, कोई बर्फ नहीं जमेगी, एकदम क्रीमी क्रीमी आपकी Mango ice cream तैयार होगी कि आप भी मुझे कहेंगे कि आइसक्रीम बहुत ही लाजवाब बनी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी मेहनत और रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज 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 आपके अपने चैनल CookwithParul को सब्सक्राइब जरूर करें। सुपर क्रीमी सुपर टेस्टी ठंडी ठंडी Mango ice cream बनाने के लिए यहाँ मैंने लिए हैं मीठे मीठे आम। तो ये दो आम थोड़े ज्यादा हो जाएंगे तो मैं ये एक आम ले लेती हूँ। अगर वजन से बोलूं तो लगभग 400 ग्राम के करीब ये आम है। ऐसा बड़ा मिल जाए तो ऐसा ले लीजिए, वरना दो छोटे दो दो सौ ग्राम के ऐसे ले लीजिए आप। तो सबसे पहले आम को धो लें और पोंछ करके हम जो ऊपर का इसका छिलका है ना, इसको हम हटा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये मीठे वाले जो बैगन पल्ली आम होते हैं ये ले लिए। आपके यहाँ जो भी मीठा आम आता हो आप वो ले लीजिए। अब गर्मियों में आम एक ऐसी चीज है, इससे बनी हर चीज ही अच्छी लगती है। और फिर आइसक्रीम की तो बात ही कुछ और है। ठंडी ठंडी आइसक्रीम हर घर में ही बनाई जाती है। बनाने के अलग अलग तरीके होते हैं, घंटों घंटों दूध को उबालना पड़ जाता है जब हम ऐसे बनाने की सोचते हैं। लेकिन जो तरीका आज आपको बता रही हूँ ना, आप पूरे विश्वास के साथ इसको बना सकते हैं। इतनी बढ़िया आइसक्रीम बनेगी, आपको गैस भी नहीं जलानी पड़ेगी। और ऐसा एक तरीका बता दूंगी कि जिससे आप बहुत तरीके की और भी आइसक्रीम बना पाएंगे। तो इस तरह से हम पूरा छिलका इसका हटा लेंगे और बस छिलका हटा करके इस तरह से हम आम के छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे। इस तरह आप करेंगे ना तो ज्यादा आपको पल्प मिल जाएगा, वेस्टेज बहुत कमी होगी। बस इस तरह सारे पीसेस कीजिए और फटाफट से काट लीजिए, है ना आसान तरीका। तो सारे पीसेस बिल्कुल इसी तरह से कट कर लेंगे। अब आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में हम सारे आम के पीसेस को डाल देंगे और अच्छे से इसका एक फाइन पेस्ट तैयार करेंगे, यानी एक प्योरे तैयार करेंगे। और ये लीजिए, बढ़िया से मैंने आम को पीस लिया, एकदम बढ़िया। देखिए फाइन पेस्ट इसका तैयार हो गया। आम का रंग कैसा आता है ये डिपेंड करेगा कैसे आपने रंग के आम लिए हैं। अगर हल्का रंग आए तो एक पिंच ऑरेंज फूड कलर डालकर उसको बैलेंस कर सकते हैं। पल्प तो तैयार हो गया। अब लगाते हैं एक जुगाड़, यानी एक ट्रिक के अपनी आइसक्रीम को बिना बाजार से क्रीम लाए और बिना कुकिंग के कैसे बनाए एकदम क्रीमी। चलिए बनाते हैं घर में ही बाजार जैसी फ्रेश क्रीम। तो उसके लिए आप लीजिए एक बोल और ये मैंने ली है दूध की मलाई। दूध उबालते हैं ना, उबालने के बाद जब वो ठंडा हो जाता है आप फ्रिज में रख देते हैं तो एक ऊपर मोटी लेयर आ जाती है जिसे आप मिल्क क्रीम या मलाई बोलते हैं। तो बस ये 2 से 3 दिन की मलाई है और क्वांटिटी से बोलूं लगभग एक कप से थोड़ा सा कम, जैसे कि भी आप देख सकते हैं ना 3/4 कप।
और इसमें आप डालिए एक चौथाई कप हल्का सा गर्म दूध, ज्यादा गर्म बिल्कुल नहीं, हल्का कि आप उसे उंगली लगा पाए, ल्यूक वार्म जिसे बोलते हैं। एक चौथाई कप यानी ऐसे मान के चलिए तीन से चार बड़े चम्मच हल्का गर्म दूध आप मलाई पर डाल दीजिए और बढ़िया से एक विस्कर या कांटा या फोक होता है ना, उससे बढ़िया से फेंट लीजिए। आपके घर में ही बाजार जैसी फ्रेश क्रीम तैयार हो जाएगी। फिर जब दिल चाहे किसी भी फ्लेवर की आप आइसक्रीम तैयार कर लीजिए। अच्छे से इसको इस तरह फेंट लेंगे, मिक्सी में नहीं चलाएंगे। अगर आप ये मिक्सी में चला देंगे तो मक्खन निकल आएगा। या तो चम्मच से फेंट लीजिए और अगर मिक्सी में चला रहे हैं तो पल्स में बस एक या दो बारी दबाइए, उसी में ये पूरी मिक्स हो जाएगी। और ये लीजिए, हल्का सा मैंने चलाया और बढ़िया सी हमारी घर में ही फ्रेश क्रीम तैयार हो गई। मेरी हल्की पीली सी लग रही होगी क्योंकि हमारे यहाँ गाय का दूध आता है, आपके अगर भैंस का दूध आता हो तो आपकी हल्की व्हाइट ही बनेगी। और जो थोड़े बहुत इसमें पीसेस दिख रहे हैं कोई बात नहीं, अभी हम फाइनली इसको एक बार आइसक्रीम बनाने के लिए चलाएंगे ना मिक्सी में तो ये परफेक्ट हो जाएगी। बहुत ही बढ़िया तरीका है, कोई भी आइसक्रीम आप तैयार कर सकते हैं, आपको हैवी भी फील नहीं होगी। क्रीम को यहाँ रखेंगे। अब जो ग्राइंडिंग जार में हमने पल्प तैयार किया था ना मैंगो वाला, इसमें ये सारी क्रीम डाल देंगे और साथ में डालेंगे मिठास के लिए चार से पांच बड़े चम्मच चीनी। अपने स्वाद अनुसार, ठंडी चीजों में चीनी थोड़ी ज्यादा हो वही बढ़िया लगती है। अब साथ में यहाँ पर जाएगा थोड़ा सा इलायची पाउडर, बहुत बढ़िया लगता है Mango ice cream में। आपके पास वेनिला फ्लेवर हो तो वेनिला फ्लेवर भी डाल सकते हैं, प्लेन भी रख सकते हैं क्योंकि मैंगो का तो अपना ही स्वाद है। अब आइसक्रीम को एकदम क्रीमी क्रीमी बनाने के लिए कि बिल्कुल बर्फ ना आए, हम इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच दूध का पाउडर। मिल्क पाउडर बहुत इजीली मिल जाता है, छोटे छोटे पाउचेस भी मिलते हैं ना जैसे डेयरी वाइटनर वगैरह के, बहुत ही सस्ते आते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। मिल्क पाउडर जो भी इसमें आम में वाटरी कंटेंट होगा, पानी का जो भी मात्रा होगी, उसको अब्सॉर्ब कर लेगा और आइसक्रीम को क्रीमी बनाएगा और बाइंडिंग का काम करेगा। अगर आपके पास मिल्क पाउडर की सुविधा ना हो पाए तो यहाँ पर फिर आप डालिए थोड़ा सा काजू का पाउडर। काजू मिक्सी में थोड़ा सा रुक रुक कर चला लीजिए तो वो पाउडर आप डाल सकते हैं, तो वो वैसे ही उसको फैट कंटेंट दे देगा, तो जिससे बर्फ नहीं आएगी। मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि आपकी Mango ice cream मिनटों में बनने के साथ साथ टेस्ट में एकदम क्रीमी और मजेदार बने। और बस एक पिंच डालेंगे नमक। नमक से ऐसा नहीं कि नमकीन हो जाएगी, नमक हल्का सा आइसक्रीम में जरूर डाला जाता है, ये मिठास को और इनहेंस करता है, टेस्ट को इनहेंस करता है। तो बस जरा सा डालिए। अब अच्छे से इसको पल्स पर यानी रुक रुक कर एक से दो बार और चला लीजिए कि सब चीजें आपस में मिलजुल जाए, ज्यादा बिल्कुल नहीं चलाएंगे। और ये देखिए मिनटों में हमारी Mango ice cream है बिल्कुल तैयार। आप देख सकते हैं इसका क्रीमी टेक्सचर, तो सोच सकते हैं ना कि बनने के बाद ये कितनी क्रीमी होगी। मेरी गारंटी है जरा सी भी इसमें बर्फ नहीं आएगी, बहुत ही क्रीमी बनेगी और टेस्ट तो पूछे मत। तो बस ये तो हो गई तैयार। अब हम लेंगे इस तरह के मोल्ड। आपके पास कोई भी कुल्फी मोल्ड हो, स्टील के ग्लास हो, कटोरी हो या छोटे-छोटे इस तरीके के शॉर्ट ग्लासेस हो या पेपर ग्लास हो तो ये ले लीजिए। आप किसी में भी आइसक्रीम को जमा सकते हैं, इवन आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी जमा सकते हैं क्योंकि काफी क्रीमी बनने वाली है। जिस तरह से चाहें वैसे आप इसे बना सकते हैं। अब बस मैं यहाँ ये ले लेती हूँ मोल्ड, बहुत अच्छी लगेगी, जैसे बाजार में मिलती है ना Mango ice cream, वैसे ही लुक आ जाएगा। तो सारे ही मोल्ड में हम आइसक्रीम के लिक्विड को बिल्कुल इस तरह से फिल कर देंगे और ऊपर से कवर कर देंगे इसको एक फॉइल पेपर से। ऐसा फॉइल पेपर हो तो ये ले लीजिए, प्लास्टिक की कोई पैकेट हो तो आप उससे भी इसको कवर कर सकते हैं जिससे कि ऊपर बर्फ ना आए।
और बस इस तरह से कवर करके हम लगभग फ्रीजर में इसको एक घंटे के लिए पहले रखेंगे। जब ये थोड़ी सी फर्म हो जाएगी तब इसमें हम आइसक्रीम स्टिक लगा देंगे और उसके बाद लगभग पांच घंटे के लिए आप इसे फ्रीज होने रख दें, जिससे ये बढ़िया से सेट हो जाए। टाइम थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, पांच घंटे में ही आपकी Mango ice cream तैयार हो जाए। चाहे तो आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं सेट होने के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी मेहनत और रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज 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 आपके अपने चैनल CookwithParul को सब्सक्राइब जरूर करें। और बस एक घंटे बाद हम फ्रीजर से आइसक्रीम को निकालेंगे और सभी में इस तरह से आइसक्रीम स्टिक लगा देंगे। अगर आपके पास स्क्वायर स्टिक हो तो वो भी लगा सकते हैं। और वापस आइसक्रीम को रखेंगे फ्रीजर में जमने के लिए लगभग पांच से छह घंटे के लिए। तो ये लीजिए, पांच से छह घंटे हो गए हैं, मैंने सारी ही Mango ice cream बाहर निकाल ली है। अब मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ कि हमारी Mango ice cream कैसी जमी है। इसको तो हटा देंगे। परफेक्ट, आप देख सकते हैं एकदम बेहतरीन हमारी Mango ice cream जम करके तैयार है। बस इसको चाहे तो एक बार आप पानी में इस तरह घुमा लें या फिर हथेली के बीच में रख के इस तरह से इसको रोटेट करें।
Perfect, perfect.
और ये देखिए, वाह, आप देख सकते हैं बेहतरीन हमारी creamy creamy mango ice cream बन करके तैयार है। अब इसको चाहे आप इस तरह थोड़ा सा पिस्ता डालकर गार्निश कर दीजिए, वरना इसी तरह प्लेन भी सर्व करेंगे तो ज्यादा बढ़िया लगेगी। और इसी तरह हमारी कप वाली आइसक्रीम भी बहुत ही बढ़िया जम करके तैयार हुई है। इसे तो निकालना भी आसान है, बस कप को यहाँ से कट करके हटा दीजिए और आइसक्रीम को निकाल लीजिए, है ना बढ़िया। वाह, ये देखिए क्या मस्त वाली हमारी आइसक्रीम तैयार हुई है कप में। तो इसको बनाना तो इस घर में बिल्कुल बनता है, क्योंकि सबको ये बहुत ही पसंद आने वाली है। सब आपसे पूछेंगे कि ये Mango ice cream कैसे बनाई, इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है, घर की शुद्ध बनी हुई, बहुत ही बढ़िया और एकदम किफायती। तो जरूर बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी और मुझसे भी अच्छी बनेगी आपकी। इससे पहले भी मैंने आपके साथ Mango ice cream दो तीन तरीके से शेयर की हुई है। वीडियोस के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, आप उन्हें भी जरूर ट्राई करें। तो इस भयंकर गर्मी में मजा लीजिए इस ठंडी ठंडी Mango ice cream का घर में ही जरूर बनाइए और मुझे अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स में जरूर बताइए कैसी लगी आपको ये आज की झटपट वाली Mango ice cream की रेसिपी। वीडियो पसंद आया फ्रेंड्स, मेरी मेहनत अच्छी लगी हो तो प्लीज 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 वीडियो को ढेर सारे लाइक कीजिए, सभी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और आपके अपने चैनल CookwithParul को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी ना करें। रोज देखिए मेरे साथ एक से एक अच्छी रेसिपी एकदम आसान तरीके से। Thank you for watching CookwithParul. जय हिंद, जय भारत।